हेलो एवरीवन, आज डेट है फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है, आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PCS and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि साकुराजिमा वोल्केनो को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था नाइल रिवर को लेकर के, तो नाइल रिवर को अगर हम मैप में व्यू करें, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में नाइल रिवर अफ्रीका कॉन्टिनेंट की लॉन्गेस्ट रिवर के रूप में एग्जिस्ट करती है। ये जो नाइल रिवर है इसका ओरिजिन इक्वेटर लाइन के सदर्न पार्ट में बुरुंडी से होता है। आप सभी को पता है कि अफ्रीका कॉन्टिनेंट में थ्री इंपॉर्टेंट लाइन पास होती हैं और लाइन के नेम है Tropic of Cancer, equator and Tropic of Capricorn. तो इक्वेटर लाइन के सदर्न पार्ट से इसका ओरिजिन होता है, उसके बाद में नॉर्दर्न डायरेक्शन में अपने आप को फ्लो करती हुई लास्ट में मेडिटेरियन सी में अपने आप को मर्ज करती है। नाइल रिवर के ओरिजिन की अगर हम बात करें तो कभी-कभी नाइल, नाइल रिवर के ओरिजिन सोर्स के रूप में विक्टोरिया लेक को माना जाता है। ये जो नाइल रिवर है इसका फॉर्मेशन थ्री प्रिंसिपल स्ट्रीम्स के थ्रू होता है और उनके नेम है Blue Nile, White Nile and Atbara. Okay, तो इनके थ्रू ये तीन मिलकर के जो है वो नाइल रिवर में बहुत सारे वाटर की अवेलेबिलिटी करवाती है। नाइल रिवर जो है वो पूरे वर्ल्ड में जो लॉन्गेस्ट रिवर है उनमें से एक है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गए हैं नाइल रिवर को लेकर के। और यहाँ पर जो कंट्रीज़ हैं उनके बीच में इसके वाटर डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर के काफ़ी ज़्यादा क्लैश देखने को मिलता है, जिसकी वजह से ये न्यूज़ में बनी रहती है। तो इसलिए इसकी लोकेशन जो है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। The Hindu को डिस्कस करने से पहले हम Mentorship प्रोग्राम के बारे में डिस्कस करेंगे। जो स्टूडेंट 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं यूपीएससी एग्जाम के लिए, उनके लिए Mentorship प्रोग्राम जो है काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। स्टार्टिंग में हमने जो है वो इंटीग्रेटेड फॉर्म में यूपीएससी की प्रिपरेशन मीन्स प्रीलिम्स प्लस में मेंस, उसके अकॉर्डिंग हमने प्रोग्राम स्टार्ट किया था। और अब जो है सिर्फ और सिर्फ प्रीलिम्स स्पेसिफिक ये प्रोग्राम है, जिसमें आपका प्रीलिम्स का जो सिलेबस है स्टैटिक प्लस में करंट अफेयर दोनों कवर करवाया जाएगा। कवर किस तरीके से करवाया जाएगा, टेन टू फिफ्टीन स्टूडेंट्स के जो अलग-अलग बैच बनाए जाएंगे, आपको मेंटोर अलॉट किए जाते हैं। मेंटोर जो है वो आपको डेली बेसिस पर टारगेट देंगे। वो टारगेट इस तरीके से दिया जाएगा कि प्रीलिम्स जो ट्वेंटी एट्थ मई को होने वाला है उससे पहले आपका स्टैटिक पार्ट और करंट अफेयर पार्ट जो है वो लगभग कवर हो जाए। लास्ट डेढ़ साल का करंट अफेयर जो है वो यहाँ पर आपका कवर करवाया जाएगा और 3000 प्लस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपको करवाई जाएगी। और आप सभी को पता है कि प्रीलिम्स का जो पेपर होता है उसमें एनफ क्वेश्चन प्रैक्टिस आपकी होनी चाहिए, तभी जाकर के आप वहाँ पर एलिमिनेशन मेथड के थ्रू जो है बहुत सारे क्वेश्चंस को सोल्व कर पाते हो। ओके, तो अगर आप इस Mentorship प्रोग्राम को ज्वाइन करना चाहते हो, आपको लगता है कि आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा, तो आप हमारी वेबसाइट पर जाकर के इसको ज्वाइन कर सकते हो। 599 पर month इसके चार्जेस रहने वाले हैं। और इस प्रोग्राम का जो मेन टारगेट है वो ये है कि 110 प्लस स्कोर जो है वो आपका प्रीलिम्स में जाए। इसके अकॉर्डिंग जो है वो आपके सिलेबस जो है वो आपको तैयार करवाया जाएगा। The Hindu को अगर हम डिस्कस करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है The Hindu के फ्रंट पेज पर, और यहाँ पर युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज के बारे में फ्रंट पेज पर बताया हुआ है। इंडिया और यूएस के बीच में ये एक्सरसाइज जो है वो प्रेजेंट टाइम में हमारे इंडिया का जो उत्तराखंड स्टेट है वहाँ पर तपोवन वाला जो एरिया है वहाँ पर इसको कंडक्ट करवाया जाएगा। बेसिक इशू क्या है कि line of actual control means India और चाइना के बीच में जो लाइन है उससे सिर्फ 100 किलोमीटर की डिस्टेंस पर ये मिलिट्री एक्सरसाइज कंडक्ट करवाई जा रही है। ओके, इसकी वजह से चाइना ने यहाँ पर कुछ अपना इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट रखा है कि इस तरीके से अगर लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के बीच पास वाले एरिया में इस तरीके से एक्सरसाइज कंडक्ट करवाती, करवाई जाती है तो एक तरीके से 1993 एंड 1996 में इंडिया और चाइना के बीच में जो एग्रीमेंट साइन हुए थे उसमें एक तरीके से उसका वायलेशन जो है वो यहाँ पर देखने को मिल रहा है। हमारे लिए इम्पोर्टेंट है ये एक्सरसाइज कि ये एक्सरसाइज क्या है, इसके साथ में यूएस के साथ में और कौन-कौन सी एक्सरसाइज जो है वो इंडिया कंडक्ट करवाता है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज की। युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज जो है उसको 2004 में इसको स्टार्ट किया गया था और यूएस की जो, अ, यूएस की जो आर्मी है उन्होंने पैसिफिक, पैसिफिक पार्टनरशिप जो उनका प्रोग्राम है, पैसिफिक पार्टनरशिप प्रोग्राम, उस प्रोग्राम के अंडर जो है ये, ये जो एक्सरसाइज है युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज, इसको स्टार्ट किया गया था। ओके, ये जो युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज है इसको अल्टरनेट फॉर्म में होस्ट किया जाता है, मतलब एक साल जो है वो इंडिया इसको होस्ट करेगा और एक साल जो है वो यूएसए में ये कंडक्ट करवाई जाएगी। अब कुछ अदर एक्सरसाइज के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि फर्स्ट नंबर की एक्सरसाइज है exercise tiger triumph. Okay, tiger triumph, ये जो एक्सरसाइज है इसका जो भी आपको डिटेल है इन एक्सरसाइज के बारे में वो आपको Telegram Channel पर शेयर कर दिया जाएगा, वहाँ पर आप इनको रीड कर सकते हो। तो एक्सरसाइज टाइगर ट्रायम्फ जो है वो ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस और डिजास्टर रिलीफ एक्सरसाइज है। मतलब ये इस तरीके की एक्सरसाइज है कि अगर इस तरीके के इशू देखने को मिले, ह्यूमैनिटी से रिलेटेड इशू या फिर साथ में डिजास्टर रिलेटेड इशू है, तब यहाँ पर इस एक्सरसाइज को, इस इशू को सॉल्व करने के लिए एक्सरसाइज कंडक्ट करवाई जाती है। सेकंड है एक्सरसाइज वज्र प्रहार। एक्सरसाइज वज्र प्रहार ये इंडिया और यूएसए की जो स्पेशल, स्पेशल फोर्सेज है उनके बीच में एक्सरसाइज कंडक्ट करवाई जाती है। थर्ड है कोप इंडिया, ये एयरफोर्स के बीच में एक्सरसाइज है, कोप इंडिया एयरफोर्स के बीच में। फोर्थ नंबर पर है मालाबार एक्सरसाइज। देखो मालाबार एक्सरसाइज जो है वो इंडिया और यूएसए के बीच में स्टार्ट हुई थी, फिर उसके बाद में टाइम टू टाइम जो है, जैसे कि अगर हम बात करें तो जापान ने इसको ज्वाइन कर लिया 2014 में और 2020 में इसको ऑस्ट्रेलिया ने भी ज्वाइन कर लिया। मतलब क्वाड्रिलेटरल जो ग्रुप है, क्वाड जो ग्रुप है, उसके मेंबर कंट्री जो है वो प्रेजेंट टाइम में मालाबार एक्सरसाइज में पार्टनर है। नेक्स्ट एक्सरसाइज है red flag exercise. Red flag exercise और ये यूएस और इंडिया के बीच में मल्टीलेटरल एयर एक्सरसाइज है। ओके, इनका जो pdf है वो Telegram Channel पर शेयर कर दिया जाएगा। हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत बार एग्जाम में इस तरीके की एक्सरसाइज को लेकर के क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है फ्रंट पेज पर ही, और यहाँ पर हमारी जो जीडीपी ग्रोथ है उसके बारे में बता रखा है कि अगर हम कंपैरिजन करें हमारे इंडिया, हमारा जो क्वार्टर फर्स्ट है उससे अगर हम कंपैरिजन करें तो भी हमें डिप देखने को मिला है, और लास्ट ईयर के प्रेजेंट टाइम के क्वार्टर से अगर हम कंपैरिजन करें तो भी हमें डिप देखने को मिला है जीडीपी ग्रोथ में। लेकिन हमारे इंडिया के जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर हैं नागेश्वरन, उन्होंने ये बोला है कि इंडिया की जो रिकवरी है कोविड पेंडेमिक के बाद में वो काफ़ी ज़्यादा रेगुलर बनी हुई है, और अदर कंट्रीज से अगर हम क्या करें, कंपैरिजन करें तो इंडिया की इकोनॉमी जो है वो काफ़ी फास्ट तरीके से ग्रो कर रही है। ओके, तो कुछ slow down time to time देखने को भी मिलता है, जैसे कि जैसे कि प्रेजेंट टाइम में बोला गया है कि मैन्युफैक्चरिंग जो, अ, साइट्स हैं, मैन्युफैक्चरिंग एरिया में जो है वो स्लो डाउन देखने को मिल रहा है। ओके, तो इसकी वजह से जीडीपी ग्रोथ पर इफेक्ट देखने को मिलेगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में अगर हम देखें तो इंडिया की रिकवरी इकोनॉमी लेवल पर काफ़ी बेस्ट तरीके से हो रही है। यहाँ पर जो आर्टिकल है देखो, अ, 11 कन्विक्ट थे। गोधरा कांड जब हुआ, गोधरा इश्यू जब हुआ गुजरात में, उसके बाद में कुछ ऐसा इश्यू देखने को मिला कि बिल्किस बानो एक वीमेन, उनके खिलाफ में 11 कन्विक्ट थे। उन्होंने काफ़ी ज़्यादा एट्रोसिटीज़ की, उनका रेप किया, उनकी जो छोटा बच्चा था उसकी भी मार दिया गया, बहुत सारे उनके फैमिली मेम्बर थे उनको मार दिया गया। तो ये जो केस है फिर इसकी सुनवाई हुई और 11 लोगों को यहाँ पर जो है वो कन्विक्शन दी गई। लेकिन ये जो 11 पर्सन है उन्होंने पिटीशन डाली और पिटीशन के बेसिस पर जो हाई कोर्ट है उन्होंने गुजरात गवर्नमेंट को बोला कि आप जो है इनकी पिटीशन के ऊपर, इनके एप्लीकेशन के ऊपर सुनवाई कीजिए। गुजरात गवर्नमेंट ने अपने लेवल पर एक कमेटी बनाई, कमीशन बनाया और उनको अर्ली रिलीज कर दिया, मतलब उनका जो पनिशमेंट है उससे पहले ही उनको छोड़ दिया गया। ओके, तो इसको लेकर के पिटीशन डाली गई है सुप्रीम कोर्ट में। बिल्किस बानो ने ये पिटीशन डाली है और सुप्रीम कोर्ट ने एग्री किया है कि वो यहाँ पर रीलुक करेंगे इस पिटीशन में कि ये जो 11 कन्विक्ट्स को जो अर्ली रिलीज किया गया है ये किस बेसिस पर किया गया है। देखो यहाँ पर मेजर कन्फ्लिक्ट तो ये देखने को मिलता है कि सबसे पहले तो इस केस का ट्रायल जो है वो मुंबई में हुआ था, तो यहाँ पर गुजरात की जो रेमिशन पॉलिसी है वो तो इम्प्लीमेंट नहीं होनी चाहिए, मतलब महाराष्ट्र की जो रेमिशन पॉलिसी है वो इम्प्लीमेंट होनी चाहिए, लेकिन यहाँ तो गुजरात की रेमिशन पॉलिसी इम्प्लीमेंट हुई है। साथ ही साथ यहाँ पर ये बोला गया है कि जिस टाइम कन्विक्शन दी गई थी उस टाइम जो रेमिशन पॉलिसी थी उसी के अकॉर्डिंग जो है ये सारे अप्रूवल दिए जाने चाहिए। तो इसको लेकर के भी क्लैश देखने को मिल रहा है। और ये जो अर्ली रिलीज है वो उन क्राइम्स में आप देख सकते हो जिसकी वजह से सोसाइटी में काफ़ी इफेक्ट नहीं देखने को मिलेगा। लेकिन इस क्राइम के बारे में तो जो जजेस हैं उन्होंने बोला था कि यहाँ पर अगर हम बात करें तो जो कन्विक्ट है उनका विक्टिम के साथ में कोई रिलेशन नहीं था, सिर्फ रिलीजन के बेसिस पर ये जो इशू है वो देखने को मिला है। और ये जो इशू हुआ है, ये जो प्रॉब्लम हुई थी, इसकी वजह से ह्यूमैनिटी और सोसाइटी का जो कंसाइंस है वो काफ़ी ज़्यादा उसके ऊपर इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो फिर इस तरीके के क्राइम में इन्वॉल्व जो कन्विक्ट हैं उनको ऐसे रिलीज़ नहीं किया जाना चाहिए। इसकी वजह से सोसाइटी में एक गलत मैसेज जो है, रॉन्ग मैसेज जो है जाएगा। ओके, क्योंकि जो भी कन्विक्ट होते हैं उनको ये लगता है, या जो भी ऐसे पर्सन जो इन्वॉल्व होते हैं किसी क्राइम में उनको लगता है कि अर्ली जो है रिलीज जो वो भी देखने को मिल सकता है हीनियस क्राइम में भी। ओके, तो इस तरीके के इशू को दोबारा से सॉल्व करने की ज़रूरत है ताकि जो सोसाइटी में एक गुड आइडिया या एक अच्छा मैसेज जो है वो देखने को मिले। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ये है जियांग जेमिन, जिन्होंने चाइना की जो इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन है उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था इनके टाइम पीरियड में। मतलब ये former Chinese president Jiang Zemin in Agra और नवंबर 30 1996 इनकी डेथ हो गई है। तो इसके बारे में यहाँ पर बताया हुआ है कि प्रेजेंट टाइम में चाइना में 1989 के बाद में पहली बार उनकी सिटीज में कुछ प्रोटेस्ट देखने को मिला है वहाँ की कोविड पॉलिसी के कारण से।
तो ये जब जियांग जेमिन जो है इन्होंने चाइना की इकोनॉमिक रिकवरी में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। 1989 के टाइम में 347 बिलियन डॉलर की वहाँ की इकोनॉमी थी, लेकिन प्रेजेंट टाइम में मतलब 2002 में 1.47 ट्रिलियन डॉलर की वहाँ की इकोनॉमी थी। इनके टाइम पीरियड में 1997 में हांगकांग जो है वो चाइना को रिटर्न किया गया और वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में 2001 में इनका जो है चाइना का ज्वाइन देखने को मिला। मतलब जियांग के एरा में, जियांग जेमिन के एरा में टू लैंडमार्क मोमेंट्स जो हैं वो देखने को मिले और इसका उनकी इकोनॉमी पर काफ़ी ज़्यादा बूस्टअप देखने को मिला। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एडिटोरियल पेज पर और यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। ये जो आर्टिकल है वो जजेस की जो अपॉइंटमेंट है उसके बारे में यहाँ पर बता रखा है कि गवर्नमेंट जो है वो इस तरीके के पॉइंट को कंसर्न सीरियस नहीं लेती है और फिर इनकी वजह से जो केसेस जो है उनकी पेंडेंसी बढ़ती है। और कल भी हमने डिस्कस किया था कि एक पिटीशन डाली गई सुप्रीम कोर्ट में, हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने उस पिटीशन को एक्सेप्ट करने से और उसके ऊपर डिस्कशन करने से मना कर दिया। उस पिटीशन में ये बोला गया कि जो हमारे जजेस हैं उनकी संख्या डबल कर देनी चाहिए, ओके, और जिससे जो पेंडेंसी केसेस हैं वो काफ़ी कम हो जाएंगे। लेकिन जजेस की संख्या जब आप करोगे ना, रिकमेंडेशन जो गवर्नमेंट है उसको दी जाती है जुडिशरी के द्वारा, लेकिन उसके ऊपर जो इम्प्लीमेंटेशन है वो काफ़ी कम देखने को मिलता है। तो यहाँ पर हमारे जो सीजेआई हैं उन्होंने, उन्होंने इस पिटीशन के ऊपर बोला भी था कि इस तरीके की पिटीशन को हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। पिटिशनर जो है वो यूके और यूएसए की बात रख रहे थे, तो उन्होंने बोला कि देखो हमारी अपनी प्रॉब्लम है, इंडिया की अपनी प्रॉब्लम है और यूएसए यूके की अपनी प्रॉब्लम है। वहाँ तो साल भर में बहुत कम केसेस की सुनवाई होती है, हमारे यहाँ तो केसेस की जो पेंडेंसी है वो काफ़ी ज़्यादा है। साथ ही साथ हम बात करें कि तो हमारे तो यहाँ पर तो पिटीशन जो है वो इतनी आ जाती है, उनको भी अपने लेवल पर जो है वो सुनना पड़ता है। प्रेजेंट टाइम में अगर हम बात करें तो जो जुडिशरी है हमारी हायर जुडिशरी सुप्रीम कोर्ट, वहाँ पर भी जजेस की संख्या वैकेंट है और गवर्नमेंट को इसको लेकर के रिकमेंडेशन भी दे रखी है, लेकिन गवर्नमेंट ने इसके ऊपर कोई भी जो डिसीजन है वो नहीं लिया है, जिसकी वजह से वैकेंसीज फिल नहीं हो पा रही है। ओके, तो यहाँ पर जो भी इशू है गवर्नमेंट और जुडिशरी के बीच में उसके बारे में इस आर्टिकल में बताया हुआ है। ये जो आर्टिकल है वो हम डिस्कस करेंगे। देखो, बृहत बेंगलुरु महानगर जो है उन्होंने क्या किया है, उन्होंने एक एनजीओ को इस तरीके के प्रोग्राम दे रखा था कि आप डोर टू डोर सर्वे करोगे और लोगों में इलेक्शन को लेकर के, वोट को लेकर के अवेयरनेस क्रिएट करोगे। लेकिन अब इन्होंने बीबीएमपी ने अब जो एनजीओ को जो काम था, जो इलेक्टोरल वर्क था, वो क्या कर दिया है, ख़त्म कर दिया है। क्योंकि ये माना जा रहा था कि एनजीओ क्या कर रहा है, इस तरीके के डाटा को इकट्ठा कर रहा है और जो ऐप में वो डाटा यूज़ कर रहा है, इकट्ठा कर रहा है, कलेक्ट कर रहा है, उसका मिसयूज किया जा रहा है। तो देखो हमारे इंडिया में प्रेजेंट टाइम में डाटा प्रोटेक्शन बिल जो है वो अवेलेबल नहीं है। अभी प्रेजेंट टाइम में उसका न्यू फीचर जो है या न्यू बिल जो है वो रखा गया है।
और उसकी एक आउटलाइन, एक फीचर जो है वो रखे गए हैं। तो डाटा प्रोटेक्शन बिल जो है वो होना चाहिए, क्योंकि इस तरीके के जो इशू है वो बढ़ते जा रहे हैं और इस तरीके के जो डाटा इकट्ठे किए जाते हैं उनका फिर इलेक्शन में यूज किया जा सकता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है वो माल न्यूट्रिशन के बारे में है। राइटर जो है उनका ये बोलना है कि देखो माल न्यूट्रिशन जो है वो इंडिया में काफ़ी ज़्यादा इशू है। चाहे हम नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 के डाटा की बात कर ले तो इसमें बताया गया है कि एवरी सेकेंड इंडियन वीमेन जो है वो एनेमिक है, एवरी थर्ड चाइल्ड जो है वो स्टंटेड है और माल नरिश्ड है, एवरी फिफ्थ चाइल्ड जो है वो वेस्टेड है। और F A O food security report जो है 2021 की, इसमें इंडिया की रैंक है 116 कंट्रीज में 101 ग्लोबल हंगर इंडेक्स में। ओके, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 जो है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर बताया गया है कि 15.3 जो है वो अंडर नरिश्ड पॉपुलेशन है इंडिया की, highest proportion of stunted children India में है 30% एंड वेस्टेड चिल्ड्रन 17.3% जो है वो भी इंडिया में है। तो ये इंडिया की रिपोर्ट है, ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट 2021 जो है उसमें भी बहुत सारे कंसर्न जो हैं वो रखे गए हैं कि इंडिया में जो बच्चे हैं उनमें स्टंटिंग के जो केसेज हैं वो काफ़ी ज़्यादा है और एशिया का जो एवरेज है 21% उससे भी हायर लेवल पर यहाँ पर स्टंटिंग देखने को मिलती है। तो यहाँ पर बताया गया है, कुछ एग्जाम्पल यहाँ पर दिए गए हैं कि जैसे यहाँ पर जो गढ़चिरौली डिस्ट्रिक्ट है महाराष्ट्र का, वहाँ पर राइस प्रोग्राम मतलब फोर्टिफिकेशन करके राइस जो है वो प्रोवाइड करवाए गए और लोगों में काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिला। इसी के बेसिस पर फिर पीडीएस सिस्टम के थ्रू जो है वो राइस फोर्टिफिकेशन और अदर जो ग्रेन्स है उनका फोर्टिफिकेशन करके प्रोवाइड करवाया गया, जिसकी वजह से बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो हैं उनकी कमी जो है वो पॉपुलेशन में ख़त्म हुई। तो यहाँ पर गुजरात का भी एग्जाम्पल दे रखा है कि गुजरात में मिड डे मील स्कीम जो है उसका एक बेटर रिजल्ट देखने को मिला कि मल्टीपल माइक्रो न्यूट्रिएंट जो है वो काफ़ी उसकी कमी जो थी बच्चों में वो रिड्यूस हुई टाइम के साथ में। ओके, तो यहाँ पर ये बताया गया है कि देखो जो भी गवर्नमेंट है वो अपने इनिशिएटिव इस तरीके से ले कि जो भी स्टेपल फूड होता है, बहुत सारी पुअर पॉपुलेशन है जिनके पास में बेसिक अवेलेबिलिटी नहीं है कि वो अपने लेवल पर न्यूट्रिएंट्स को कंज्यूम कर सके, तो कोशिश ये की जानी चाहिए कि गवर्नमेंट उसको अवेलेबल करवाए। लेकिन यहाँ पर इस आर्टिकल में ये भी फोकस किया गया है कि इस तरीके से नहीं है कि हर जगह आपने सेम जो है वो आपने प्रोवाइड करवा दिया कि ये ये आपको जो भी फोर्टिफिकेशन राइस है, फोर्टिफिकेशन अदर प्रोसीजर है वो सब अवेलेबल करवा दो। तो यहाँ पर बताया गया है कि झारखंड की जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उनको फोर्टिफाइड राइस अवेलेबल करवाया गया, जिसकी वजह से उनकी बॉडी में आयरन जो है वो ओवरलोड हो गया। यहाँ पर बताया गया है कि डेली बेसिस पर अगर हम देखें तो काफ़ी कम लेवल पर वन मिलीग्राम टू टू मिलीग्राम जो है वो सिर्फ आयरन की डोजेस की हमें ज़रूरत होती है। लेकिन फोर्टिफिकेशन जहाँ पर होता है वहाँ वहाँ पर देना चाहिए जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कमी है। तो राइटर का ये बोलना है कि माल न्यूट्रिशन है, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की कमी है, लेकिन सभी जगह जो है वो सेम स्कीम हमें इम्प्लीमेंट नहीं करनी है। एरिया वाइज जो है वो सर्वे होना चाहिए कि यहाँ पर किसकी कमी है, उसी के अकॉर्डिंग वो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हमें प्रोवाइड करने चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है वो अभी जुडिशरी सॉरी इलेक्शन कमीशन में जो अपॉइंटमेंट है उनके बेसिस पर यहाँ पर रखा गया है। अभी हमारे इलेक्शन कमीशन बनाए गए, उनकी जो भी प्रोसीजर है वो 24 आवर्स में कंप्लीट हो गया, जिसके बेसिस पर काफ़ी ज़्यादा इशू देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर जो राइटर है वो हमारे फॉर्मर चीफ इलेक्शन कमिश्नर रह चुके हैं और उन्होंने एक बुक भी लिखी है, every vote counts the story of Indian election. तो यहाँ पर जो राइटर है नवीन चावला, उन्होंने बोला है कि हमारे यहाँ पर बहुत सारी कमेटी बनी है टाइम टू टाइम, ओके, बहुत सारे रिफॉर्म्स के प्रपोजल हमें दिए गए हैं कि हमारे जो इलेक्शन कमिश्नर और चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है उनका अपॉइंटमेंट एक कोलेजियम के थ्रू होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर अगर हम बात करें तो जस्टिस एम एन वेंकटचलैया जो है उन्होंने बोला कि सीईसी और इलेक्शन कमीशन जो है वो एक बॉडी जो है उसकी रिकमेंडेशन के ऊपर, जिसमें प्राइम मिनिस्टर हो, लीडर ऑफ अपोजिशन हो, लोकसभा और राज्यसभा के, और स्पीकर हो लोकसभा के और राज्यसभा के डेप्यूटी चेयरमैन। लॉ कमीशन की 255वीं जो रिपोर्ट है जिसको जस्टिस एपी शाह ने चेयर किया था, उन्होंने भी इलेक्शन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट को लेकर के बोला है कि प्रेसिडेंट जो है वो थ्री मेंबर की कॉलेजियम जो है उससे रिकम उससे कंसल्ट के थ्रू जो है इनको अपॉइंट करे, क्योंकि ये बोला जा रहा है कि जिस तरीके से लोकसभा राज्यसभा जुडिशरी को फ्रीडम है वैसे ही हमारे इलेक्शन कमीशन को भी होना चाहिए। तो यहाँ पर रिकमेंडेशन दी गई है टाइम टू टाइम। तो यहाँ पर ये बोला गया है कि इस तरीके की रिकमेंडेशन जो है वो बहुत ज़्यादा है। दूसरा यहाँ पर जो इलेक्शन कमीशन एक तो अपॉइंटमेंट को लेकर के और एक रिमूवल को लेकर के, तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को के बारे में तो कॉन्स्टिट्यूशन में बताया गया है कि इम्पीचमेंट में के थ्रू जो है, इम्पीचमेंट प्रोसीजर के थ्रू जो है उनको रिमूव किया जा सकता है, लेकिन इलेक्शन कमीशन के बारे में, कमिश्नर के बारे में नहीं बताया गया है। तो यहाँ पर जो भी उनका रिमूवल प्रोसीजर है वो भी क्लेरिफिकेशन होना चाहिए और उसका भी एक प्रोसीजर होना चाहिए, ओके, उसी के बेसिस पर उनको रिमूव किया जाना चाहिए, तभी जाकर के इलेक्शन कमीशन जो है वो एक फ्री ऑर्गेनाइजेशन के रूप में काम करेगा और इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन के रूप में जब काम करेगा तो इलेक्शन जो लेवल है हमारे इंडिया में जो गवर्नमेंट है या फिर जो हमारी पॉपुलेशन है उनके लिए काफ़ी बेहतरीन इनिशिएटिव जो है वो लाई जाएंगी।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है टेक्स्ट पेज पर, और यहाँ पर आसाम और मेघालय के बॉर्डर एरिया में जो कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिला, इश्यू क्या था कि मेघालय से कुछ टिम्बर को एक तरीके से जो आसाम पुलिस है और जो फॉरेस्ट पर्सनल है उन्होंने कुछ टिम्बर स्मगलिंग की जा रही थी, उसको रोक लिया गया, जिसकी वजह से इशू देखने को मिला और कुछ लोगों की यहाँ पर डेथ हो गई। तो यहाँ पर ये बताया गया है कि देखो ये बाउंड्री इशू जो है वो पहली बार नहीं है। नाइनटीन सेवेंटीज़ में जब ऑटोनोमस स्टेट के रूप में जो मेघालय जो है वो एस्टेब्लिश हुआ था और जब 1972 में उसको फुल फ्लेज स्टेट का डेजिग्नेशन दिया गया था, तो बहुत सारे एरियाज़ को लेकर के इशू थे। इशू ये थे कि टाइम के साथ मेघालय के कुछ पार्ट जो है वो आसाम में ट्रांसफ़र कर दिए गए, तो आसाम जो है इस बात को नहीं मानता है, जिसकी वजह से उन एरिया के ऊपर इशू बना हुआ है। ओके, यहाँ पर जो आर्टिकल है, देखो इंडिया में जो रैंसमवेयर अटैक है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। अभी एम्स दिल्ली जो है उनका जो कंप्यूटर सर्विस है उस पर इफेक्ट देखने को मिला, जिसकी वजह से जो भी मैनुअल बेसिस पर वहाँ वर्क हो रहा है और काफ़ी ज़्यादा क्राउड देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर ये बताया गया है कि रैंसमवेयर जो अटैक है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। अब ये रैंसमवेयर होता क्या है, तो एक तरीके से मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है जिसको साइबर क्रिमिनल यूज़ करते हैं किसी भी कंप्यूटर सिस्टम को इन्फेक्ट करने के लिए, ताकि उसको एक्सेस करना जो है उसको ब्लॉक किया जा सके, मतलब उसके जो स्टोर डाटा है उनको ब्लॉक किया जा सके और जो एनक्रिप्टेड फाइल है उनके थ्रू जो है ये प्रोसीजर होता है। A ransom is then demanded from the owner in exchange for the dis, uh, description key. Okay, फिर क्या करता है, डिमांड करता है कि आप जो है ये सारी चीज़ें शेयर करो, तभी जा कर के आप जो है इसको एक्सेस कर पाओगे, जिसकी वजह से इशू जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो यहाँ पर जो आर्टिकल है उसमें बोला गया है कि इस तरीके के प्रॉब्लम्स को हमें सॉल्यूशन सोल्व करने की ज़रूरत है, और सोल्व कब किया जाएगा, जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे कि इंडिया में 2004 में सेटअप किया गया था Indian computer emergency response team, जो नेशनल नोडल एजेंसी के रूप में काम करती है, जो इस तरीके के साइबर अटैक, जो गाइडलाइंस, जो भी इशू हैं उन सभी को कलेक्ट करती है और उनके सॉल्यूशन की बात करती है। तो इस तरीके के रैंसमवेयर जो अटैक्स हैं उनको हमें सीरियस लेने की ज़रूरत है, क्योंकि साइबर अटैक, साइबर इशू जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं और उनका सॉल्यूशन होना चाहिए, एक प्रॉपर जो है प्रोसीजर हमारे पास में होना चाहिए जिसको हम सॉल्व कर सकें। देखो इंडिया और पाकिस्तान का जो बॉर्डर एरिया है वहाँ पर टाइम के साथ में ड्रोन इशू जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स जो इंडिया और इंडिया पाकिस्तान और इंडिया बांग्लादेश की बॉर्डर को सिक्योर करती है, उन्होंने बोला है कि इस साल की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान के साथ में 16 ड्रोन जो है उनको मार गिराया गया है, मतलब उनको रोका गया है। तो इशू जो है वो टाइम के साथ में और ज़्यादा बढ़ेंगे। तो हमारे पास में इस तरीके की अभी प्रेजेंट टाइम में एंटी ड्रोन टेक्नोलॉजी नहीं है, हमें फोकस करना चाहिए इस तरीके की टेक्नोलॉजी के ऊपर, ताकि पैरामिलिट्री फोर्स जो है इसका यूज़ कर पाएँ और जो हमारी सेफ्टी है, सिक्योरिटी है, उसको बना पाएँ।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, देखो आज फर्स्ट ऑफ दिसंबर से इंडिया को जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी मिलेगी, तो इंडिया के जो हंड्रेड मॉन्यूमेंट्स हैं उनको क्या किया जाएगा, इल्यूमिनेट किया जाएगा। ये जो हंड्रेड मॉन्यूमेंट्स हैं इनके नेम यहाँ पर है। एक एक मॉन्यूमेंट के बारे में बेसिक बातें जो हैं वो आपको पता होनी चाहिए। आप सारी बातें डिस्कस करोगे, अपने मेन मेन पॉइंट्स जो है वो अपने बनाओगे कि कौन सा जो इम्पोर्टेंट इस तरीके के मॉन्यूमेंट्स हैं वो कहाँ पर एग्जिस्ट करते हैं और किस तरीके से इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, देखो यहाँ पर जीएम मस्टर्ड क्रॉप जो है उसके बारे में यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन डाली गई। सुप्रीम कोर्ट ने बोला भी है कि इस क्रॉप की वजह से हम वरीड है, क्योंकि अगर हम रूरल एरिया में बात करें तो वहाँ पर वीमेन जो है वो काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व होती हैं एग्रीकल्चर में। अब जब जीएम मस्टर्ड क्रॉप को हम यूज़ करेंगे तो मतलब ये जो क्रॉप है वो केमिकल को लेकर के टॉलरेंट रहेगी, हर्बिसाइड को लेकर के टॉलरेंट रहेगी। तो वीड को हटाने के लिए फार्मर जो है वो क्या करेंगे, केमिकल का यूज़ करेंगे, जिसकी वजह से वीमेन को एक तरीके से यहाँ पर जॉब मिलती है। एग्रीकल्चर सेक्टर में उनका जॉब क्रिएशन होता है। जब वीड को हटाने के लिए किसका यूज़ किया जाएगा, केमिकल का यूज़ किया जाएगा, तो इसकी वजह से जो वीमेन है उनकी जॉब का लॉस देखने को मिलेगा, क्योंकि वीड हटाने का काम प्रेजेंट टाइम में मैनुअली होता है। तो ये बेसिक रीजन है और सुप्रीम कोर्ट इस चीज़ को लेकर के वरीड है कि वीमेन फार्म फार्म लेबरर जो है उनकी लाइवलीहुड को इसकी वजह से इश्यू देखने को मिलेगा। यहाँ पर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को लेकर के आर्टिकल है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की पॉपुलेशन जिस तरीके से कम हो रही है तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए गवर्नमेंट जिस तरीके से प्रोजेक्ट टाइगर, हमने टाइगर की पॉपुलेशन को बचाने के लिए चलाया था, उसी तरीके से हम ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को भी बचाने के लिए क्या चलाएं, प्रोग्राम चलाएं। तो ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है वो इसकी हैबिटेट लॉस की वजह से, पोचिंग की वजह से, साथ ही साथ में जब ये उड़ते हैं तो यहाँ पर जो भी लाइन जो देखने को मिलती है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी लाइन जो है उसमें ये ट्रैप हो जाते हैं और इसकी वजह से भी इनकी डेथ जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। इंडिया, गुजरात, साथ ही साथ में महाराष्ट्र, कर्नाटका, वहाँ पर भी इनकी पॉपुलेशन देखने को मिलती है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की। यहाँ पर वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट ने एक रिपोर्ट रखी है अपनी कि इंडिया में आने वाले टाइम में 160 से 200 मिलियन इंडियन जो है वो हीट वेव्स की वजह से एनुअली बेसिस पर इफेक्ट होंगे। यहाँ पर ये बोला गया है कि 2037 तक इंडिया में जो है वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। इंडिया को कूलिंग इफेक्ट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना होगा और इसकी वजह से सी ओ टू का एमिशन होगा, जिसकी वजह से और प्रॉब्लम जो है क्रिएट होंगी। तो ये आज का हमारा the Hindu newspaper का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.